दोस्तों, एक बल्ब को दो स्विच से चलाने के लिए हमें यहाँ पर दो टू वे स्विच की जरूरत पड़ेगी। देखिए टू वे स्विच क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले मैं आपको एक नॉर्मल स्विच दिखा देता हूँ। ये जो बोर्ड है, इस बोर्ड के अंदर एक नॉर्मल स्विच लगा हुआ है जिसमें केवल दो पोल पीछे की साइड में दिए हुए हैं, एक ये वाला पोल और एक ये वाला पोल। लेकिन दोस्तों जो टू वे स्विच होता है उसके अंदर आपको यहाँ पर तीन पोल दिखाई देते हैं पीछे की साइड में, एक दो तीन, इस तरह के तीन पोल आपको दिखाई देंगे। अब मैं आपको इसके कनेक्शन बताता हूँ। देखिए कनेक्शन करना इसका बहुत ही आसान है। ये जो ऊपर वाला पोल है ये वाला, इसमें आपको वायर का एक सिरा यहाँ पर लगा देना है। यहाँ पर कनेक्ट करने के बाद इसका जो दूसरा सिरा है इसे दूसरे टू वे स्विच के जो ऊपर वाला पॉइंट है यहाँ पर इस तरीके से कनेक्ट कर देना है। एक दूसरी वायर लेनी है, उसका एक सिरा ये जो नीचे वाला पोल है इस पोल पर कनेक्ट कर देना है। यहाँ पर कनेक्ट करने के बाद अब आपको ये जो दूसरा सिरा है इस वायर का, इसे यहाँ पर इस तरीके से कनेक्ट कर देना है। यहाँ पर कनेक्शन करने के बाद आपके कनेक्शन कुछ इस तरह के हो जाएंगे। दोस्तों जो भी इक्विपमेंट आप इसके साथ में कनेक्ट करना चाहते हैं, चाहे आपके घर की मोटर हो या फिर आपके घर का बल्ब हो, उनमें दो वायर जरूर दी होंगी, फेस और न्यूट्रल की। फेस की वायर है उसे यहाँ पर बीच में या फिर यहाँ वाले स्विच के बीच में जोड़ सकते हैं। फिलहाल मैं इसे यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ। अभी जो एक वायर बची है इसे हमें कनेक्ट करना है सप्लाई के न्यूट्रल के साथ में। तो मान लेते हैं कि ये जो है हमारी सप्लाई की वायर है फेस और न्यूट्रल की, तो ये वाला हमारा फेस है और जिस पर टेप लगा हुआ है ये हमारा न्यूट्रल है। ये वाला जो न्यूट्रल बल्ब का है, इस बल्ब के न्यूट्रल को इस सप्लाई के न्यूट्रल के साथ में कनेक्ट कर देना है और इसके ऊपर आपको टेपिंग कर देनी है। दोस्तों अब ये जो सप्लाई का फेस बचा हुआ है, इस फेस को आपको ये वाला जो स्विच है इसके बीच वाले टर्मिनल पर यहाँ पर कनेक्ट कर देना है। अब सारे कनेक्शन यहाँ पर हो चुके हैं। पूरी असेंबली को हम सप्लाई देने जा रहे हैं, तो मैं इसे सप्लाई से लगा देता हूँ। तो फिलहाल दोस्तों मैंने इसे सप्लाई से लगा दिया है। अभी बल्ब हमारा जल रहा है। अब मैं इसे यहाँ से ऑफ कर देता हूँ, तो यहाँ पर ये ऑफ हो गया। इस स्विच से अगर मुझे ऑन करना है तो मैं यहाँ से इसे ऑन कर सकता हूँ और चाहूँ तो मैं दोस्तों यहाँ से इसे ऑफ भी कर सकता हूँ। इसी तरीके से दोस्तों आप मोटर के भी कनेक्शन कर सकते हैं और एक ही मोटर को दो जगह से आप ऑपरेट कर पाएंगे। दोस्तों इनमें से कोई भी चीज़ अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप इन्हें खरीद सकते हैं।